निश्चित प्रकार की कार्य योजना जो स्टेट लेवल पर तय हुई इसके अधीन काम करते हैं। इसका बजटरी प्रोविजन होता है, इसकी योजनाएं होती है, योजनाएं की कुछ शर्तें होती है। और हमारा प्रॉब्लम है कि सुबह हमारे घर सौ लोग आ गए तो हम क्या करें, भड़ाक से फोन उठाकर कह देते हैं। और इससे अधिकारियों के साथ हमारी जो कटुता होती है वो कुल मिलाकर क्षेत्र की सेवा नहीं करती है। हमने एडमिनिस्ट्रेशन को समझकर लिख कर देने की आदत डेवलप करनी चाहिए। जितना लिख कर दोगे उतना ही आगे काम जल्दी बढ़ेगा। और मेरा आपसे आग्रह है, मेरे अनुभव के आधार पर मैं कहता हूं, लिख कर देने के पंद्रह दिन बाद ही फोन करिए। एक तो लिख कर देंगे तो ऐसी कोई बात आप नहीं लिख सकेंगे जो न करनी चाहिए, अपने आप मर्यादा आ जाएगी। और लिख कर देंगे तो वो उस पर काम कर कर आपको फोन पर उत्तर देने के लिए सक्षम भी होंगे। तो हमने अधिकारियों के साथ काम करने के अपने तरीकों में भी अनुभव के आधार पर अधिकारियों के साथ गपशप कर कर अपने काम की पद्धति को इवॉल्व करना चाहिए, बनाना चाहिए। मैं बहुत स्पष्टता के साथ मानता हूं कि जनप्रतिनिधि जब समर्थ होता है, सक्षम होता है और जवाबदेह होता है, तभी अच्छा प्रशासन अपने जिले में, अपने क्षेत्र में इसका समर्थन करता है। हम जो समस्या लेकर जनता हमारे साथ आई है, इसका अध्ययन कर कर एडमिनिस्ट्रेटिव तरीकों को समझकर अगर पत्र लिखेंगे तो उसको रिस्पॉन्ड करना ही करना है। आप मेरी बात मानकर चलिए। और अगर कोई नहीं करता है तो विधानसभा से लेकर विधानसभा के कई नियमों से लेकर कई समितियों तक जनप्रतिनिधि के साथ इतना विशाल दायरा पड़ा है कि कभी आपको गुस्सा होने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वो अपने आप आपका काम करेंगे। और मैं मानता हूं कि समस्याओं को निराकरण के कई रास्ते होते हैं। आंदोलन होता है, अनशन होता है, कोर्ट में कुछ लोग पीआईएल कर देते हैं, कुछ आरटीआई लगा देते हैं, कई एनजीओ के पंडित भी अब घूमते रहते हैं और मीडिया भी इसी प्रकार का कमोबेश कभी-कभी काम करता है।
विधानसभा की ओर से आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ।